साल 1975 में रिलीज हुई इस फिल्म ने कई रिकॉर्ड्स ऐसे बनाए हैं जिन्हें आज तक नहीं तोड़ा जा सका है। इस फिल्म के रिलीज के कई साल बाद भी इसके किस्से लोगों को दिलचस्प लगते हैं। अमिताभ बच्चन ने भी अपने शो कौन बनेगा करोड़पति में इसकी शूटिंग के दिनों का एक मजेदार किस्सा सुनाया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि कैसे 4000 लोगों के बीच धर्मेंद्र के साथ फंस गए थे। इतना ही नहीं, इसके बाद दोनों सितारों ने ऑटो से ही लंबी दूरी तय की और शूटिंग लोकेशन पर पहुंचे थे। कुछ समय पहले इस किस्से को सुनाया था। इस शो में हेमा मालिनी भी पहुंची थीं। हेमा मालिनी की मौजूदगी में अमिताभ बच्चन ने शोले की शूटिंग के समय के कई किस्से शेयर किए थे। बच्चन ने कहा कि एक बार उन्हें 4000 लोगों ने घेर लिया था। ये लोग धर्म जी को देखने आए थे। इतनी भीड़ देखकर उनके पसीने छूट गए थे। अमिताभ ने बताया था, हम रामगढ़ के लिए बेंगलुरु से निकले थे, लेकिन रास्ते में गाड़ी परेशान करने लगी। हमारी कार बीच बाजार में खराब हो गई। ये एक व्यस्त मार्केट था और लोगों की भीड़ लगी थी। जैसे ही हम गाड़ी से उतरे तो लोगों ने धर्मेंद्र को पहचान लिया। धर्मेंद्र को देखने के लिए यहाँ लोगों की भीड़ लग गई। करीब 4000 फैंस वहाँ उन्हें देखने के लिए आ गए। इतनी भीड़ देखकर मेरी हालत खराब हो गई, लेकिन धर्मेंद्र जी ने कहा कि चिंता मत करो, मेरे साथ चलो। इसके बाद हमने बाजार से निकलते ही ऑटो लिया और रामगढ़ तक ऑटो की सवारी कर सेट पर पहुंचे थे। आज तक मुझे ये किस्सा याद है। बता दें कि sholay फिल्म के रिलीज को 50 साल से भी ज़्यादा का समय हो गया है। इसके बाद भी इस फिल्म को लोग पसंद करते हैं। आज भी इस फिल्म का डायलॉग लोगों को जुबानी याद है। इतना ही नहीं, इस फिल्म के शूटिंग के दिनों के किस्से भी आज बड़े मौज से सुनाए जाते हैं। इस फिल्म ने न केवल अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र की अच्छी दोस्ती कराई, बल्कि हेमा मालिनी और धर्मेंद्र के दिल भी मिलाए थे। आज भी इस फिल्म को भारतीय सिनेमा की सबसे बेहतरीन फिल्मों में गिना जाता है।